हेलो एवरीवन, नमस्ते, जय हिंद। तो ये वीकेंड आपका अमेजिंग रहा, काफ़ी अच्छा खासा वोलेटाइल थी, जिसकी एक्सपेक्टेशन नहीं थी वो भी हुआ। तो ऐसे मार्केट में ये सब चीज़ें होती रहती हैं, ये कंटिन्यू चलता रहेगा, ऐसे ही मार्केट चलेगी। हम कभी हाई बुलिश हो जाएंगे, हम कभी हाई बेरिश हो जाएंगे मार्केट में, बट मार्केट का एक पैटर्न होता है और मार्केट उसी पैटर्न के हिसाब से चलती है। आइए चलते हैं, इस बार निफ्टी और बैंक निफ्टी की पूरी डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे। हर टाइम फ्रेम पर ये चेक करने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है अब, ठीक है। तो पिछला वीक पिछले वीक में जैसे हम लोग पढ़े थे, कोई खास मूव हुआ नहीं है, प्राइस वोलेटाइल था, लेकिन प्राइस ने ना प्रीवियस हाई ब्रेक किया ना प्रीवियस लो ब्रेक किया। आइए चलते हैं सिस्टम पर और चीज़ों को समझते हैं। तो पहले मैं आप लोगों को डेली के टाइम फ्रेम पर निफ्टी दिखाऊंगा। डेली का टाइम फ्रेम है, ये पचहत्तर मिनट का टाइम फ्रेम है और ये पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है। तीनों का इस बार एनालिसिस करना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि प्राइस जो है हाई वोलेटाइल हुआ है, प्राइस में हाई वोलेटिलिटी हम लोग देखें इस बार। तो डेली से स्टार्ट करते हैं। अगर आप डेली की एनालिसिस देखते हैं तो डेली की एनालिसिस में पिछली बार हम लोग यहाँ पर थे, इस वाले पॉइंट पर थे और वहां से प्राइस जो है तीस चालीस पॉइंट और नीचे बंद है। तो पिछली बार भी बताया था मैंने कि अभी ये ग्यारह मूव हुआ है। अब वो देखोगे तो one two three four five six seven eight nine ten eleven, अगर ये अगर ये ग्यारह मूव हुआ है तो एक्सटेंशन में अगर प्राइस को जाना है तो इसको थर्टीन मूव को कंप्लीट करना पड़ेगा ही पड़ेगा। और अगर प्राइस को एक्सटेंशन में जाना है तो कहीं ना कहीं प्राइस जो है कभी भी ना अड़तीस पॉइंट दो परसेंट प्राइस नहीं आता, ये ध्यान रखना। अगर इस इस ट्रेंड को कंटिन्यू करना होगा तो कभी भी ये अड़तीस पॉइंट दो परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट भी नहीं आएगा। ये हो सकता है कि ये चौदह परसेंट से या तेईस परसेंट से रिवर्स कर सकता है। अगर ये प्राइस जो है, जिसको हम ग्यारह, इसको हम इलेवन कर रहे हैं, इसको ट्वेल्व कर रहे हैं और इसको थर्टीन कर रहे हैं, तो ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर अड़तीस पॉइंट दो परसेंट ब्रेक करेगा तो ट्रेंड कंटिन्यू, मतलब ये डिग्री कंप्लीट हो जाएगा, मतलब ये पूरी ये जो पूरा जो काउंट जिसको हमने थर्ड रखा ये फिफ्थ होगा और ये वन डिग्री कंप्लीट होगा, ठीक है। अभी वन डिग्री का कोई ऐसा प्रोसेस दिख नहीं रहा है। डेली के टाइम फ्रेम पर प्राइस जो है फोर्टीन परसेंट का सपोर्ट लिया है, फोर्टीन परसेंट और twenty three point six percent, ये दोनों रेशियो ऐसे हैं जो एक्सटेंशन के रेशियो को रीड करते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि डेली के टाइम फ्रेम में अगर ये प्राइस जो है फोर्टीन परसेंट पर सपोर्ट ले रहा है, हो सकता है अभी आया नहीं है, फाइव सिक्सटी थ्री का लो लगा है, हो भी सकता है कि ये फोर्टीन परसेंट और वन ट्वेंटी सेवन परसेंट को टच कर जाए। तो अभी जो लेवल है one nine five four eight, one nine four four three, अगर यहाँ को इसको टच करता है और यहाँ से बुलिश कैंडल पैटर्न बनता है तो बुलिश कैंडल पैटर्न बनता है तो ही प्राइस जो है एक सौ इकसठ परसेंट को रीड करेगा, एक सौ इकसठ परसेंट तक ये जा सकता है, बट कंडीशन यही रहेगा। अगर ये प्राइस मान लो कि एक सौ सत्ताईस परसेंट को ब्रेक कर दिया और कंटिन्यू ट्रेडिंग करना शुरू कर दिया एक सौ सत्ताईस परसेंट को, फिर तो ये पॉसिबिलिटी इसकी बढ़ जाएगी कि ट्रेंड जो है चेंज हो चुका है और ये डिग्री कंप्लीट कर दिया है और सेकंड डिग्री में प्राइस जो है इंटर कर रहा है, करेगा। तो पहला अगर ये सत्ताईस परसेंट के नीचे आना शुरू किया तो पहले तेईस परसेंट आएगा और एक सौ तेईस परसेंट टूटता है तो फिर वो एक सौ अड़तीस पॉइंट दो परसेंट भी आने की पॉसिबिलिटी इसकी बढ़ जाएगी। ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। तो डेली के टाइम फ्रेम पर अभी चौदह परसेंट पर सपोर्ट लिया हुआ है, कोई कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं बना है, कोई बुलिश कैंडल पैटर्न नहीं बना है, इसीलिए मैं इसको नहीं बोल रहा हूं कि ये आपका एक सौ इकसठ परसेंट जाएगा। लेकिन अभी भी इसका डाउन ट्रेंड का भी पॉसिबिलिटी दिखी नहीं है। अगर दिखे दिखेगा जब तब वो दिखेगा जब एक सौ सत्ताईस परसेंट ब्रेक हो जाएगा, उसके नीचे क्लोजिंग आनी शुरू हो जाएगी, तभी दिखना शुरू हो जाएगा। तो निफ्टी में था डेली के टाइम फ्रेम पर। सेवेंटी फाइव मिनट सेवेंटी फाइव मिनट का टाइम फ्रेम पर देखोगे तो ये जो मूव बना था इस बार, ये मूव बना है आपका कैसे, आप देखोगे तो इसमें ए बी सी का मूव बना है। पूरा मूव खोलोगे इसमें तो ये पूरा जो फॉल आया था इसमें ट्रिपल करेक्शन बना हुआ था। तो मैंने इसको लाइव मार्केट में भी रीड करके बताया था कि ये ट्रिपल करेक्शन है और ट्रिपल करेक्शन में एक कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्राइस जो यहाँ से मूव यहाँ से मूव करके दिया, मैंने बहुत बढ़िया बाई भी दिया था, तो यहाँ से यहाँ तक प्राइस जो मूव करके गया, तो ये जो प्राइस मूव करके गया ये मुझे लग रहा है, देखो क्या होता है कि अगर सेकंड अगर वो डबल करेक्शन और ट्रिपल करेक्शन को कंप्लीट करता है तो प्राइस अल्टीमेट स्पीड में ही जाता है। तो मुझे लग रहा था कि ये ये वन ये आपका जियो का करेक्शन जो है जो ओवर हो गया और ये फर्स्ट वेव है, तो ये इसलिए इसकी वजह से मुझे लग रहा था कि सेकेंड वेव है, इसकी वजह से ये मूव जो है मिस हो गया। तो अभी इसको हम क्या किए, इसको ए कंसीडर किया हूँ, इसको बी कंसीडर किया हूँ, और जब मैं इसको सी कंसीडर कर रहा हूँ तो प्राइस इकसठ परसेंट पर आके ही रुका पड़ा है। मतलब अगर हम इसको देखेंगे तो परफेक्ट इकसठ परसेंट पर आके इसने सपोर्ट लिया है। बट ध्यान रखना, अब हम अगर हम इसकी रीडिंग करते हैं कि रीडिंग में हम इसको क्या करेंगे, तो अब यहाँ से सी बी से सी का अगर मूव देखोगे तो ये एट कैंडल में आ कंप्लीट हुआ है। अगर मंडे को, ट्यूसडे को, कभी भी, मतलब जल्द ही मंडे क्या मंडे कंसीडर कर सकते हैं। मंडे को जो प्राइस है वो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड करना चाहिए। अगर इसके ऊपर ट्रेड करता है सेवेंटी फाइव मिनट का टाइम फ्रेम और इसके ऊपर ही क्लोजिंग आनी शुरू हो गई तो पक्का है कि प्राइस जो है डेली के टाइम फ्रेम पर क्या हो जाएगा, फोर्टी परसेंट का भी सपोर्ट ले लेगा और ये वन सिक्सटी वन परसेंट भी आ सकता है। ठीक है, तो टाइम रूल्स के हिसाब से आधे टाइम फ्रेम पर ये ब्रेक हो जाना चाहिए। तो आधे टाइम फ्रेम में अभी तो एक ही कैंडल हुआ है, अभी तीन कैंडल पेंडिंग है, तीन कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग आना शुरू हो गया तो फिर ट्रेंड चेंज कर देगा। तो ये सेवेंटी फाइव मिनट में मैं आपको बता दिया, ठीक है। तो सपोर्ट इसने सिक्सटी वन परसेंट पर लिया है सेवेंटी फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। अगर आप इसको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर देखोगे, सॉरी मैंने कहीं बैंक निफ्टी निफ्टी निफ्टी, हाँ अब मैं आपको यहाँ पर निफ्टी का चार्ट दिखाता हूँ पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम। अगर आप इसके पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम को देखते हो तो यहाँ भी मैंने इसको रीड किया है, यहाँ पे देखो तो ये परफेक्ट, इसके इसको मैंने ना, ये आपका ए है और आपका ये बी है और ये सी है। तो ए बी सी जो ये जो नेचर बना हुआ है, ये जो पैटर्न बना है, ये पैटर्न आपका फ्लैट करेक्शन है, क्योंकि ये इकसठ परसेंट है। इसको डब्ल्यू एक्स वाई रीड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसको काउंटिंग ये ए बी ये तीन ही मूव में है, मतलब ये आपका तीन मूव में है, इसीलिए इसको बी कंसीडर किया हूँ और अभी इसको सी कंसीडर किया हूँ। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर इसको ए बी सी कंसीडर करता हूँ तो ये मेरा डब्ल्यू हो जाएगा, ठीक है। डब्ल्यू हो गए होने के बाद अब प्राइस अगर इनकेस ऊपर जाता है तो thirty eight point two percent fifty percent तक भी जा सकता है। तो हो सकता है कि यहाँ पे एक्स का फॉर्मेशन हो। एक्स का फॉर्मेशन कैसे हो सकता है समझो। एक्स का फॉर्मेशन तब होगा जब ये प्राइस यहाँ से जाकर बहुत ज़्यादा टाइम ले और इस वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेक ना करे, तब एक्स का फॉर्मेशन होगा। तब ये आपका ए बी सी मिलाकर ये पर डब्ल्यू हो जाएगा और ये आपका एक्स बनेगा। लेकिन अगर ये स्पीड में ब्रेक करता है तो ये कंफर्मेशन आ जाएगा, ये कंफर्म हो जाएगा कि अपना जो सेवन पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पर जो ए बी सी बना था वो कंप्लीट हो चुका है, मतलब फ्लैट करेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब प्राइस का जो है ट्रेंड चेंज हो गया। तो कंक्लूजन क्या निकला? कंक्लूजन ये निकला कि अब पचहत्तर मिनट के टाइम फ्रेम पर प्राइस को क्या करना होगा, अपने फोर कैंडल में प्राइस को ब्रेक करना होगा, मतलब अपने ट्रेंड लाइन को ब्रेक करना होगा, इस वाले टाइम ट्रेंड लाइन को ब्रेक करना होगा, ठीक है, पचहत्तर मिनट टाइम फ्रेम पर। और डेली के टाइम फ्रेम में चौदह परसेंट का सपोर्ट लिया है और यहाँ से बुलिश कैंडल पैटर्न भी बन गया तो भी इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी बेफिफ्थ तक जाने के लिए, ठीक है। मैं डाउन ट्रेंड अभी डाउन ट्रेंड अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है, इसीलिए मैं डाउन ट्रेंड अभी काउंट नहीं कर रहा हूँ। डाउन ट्रेंड की कंफर्मेशन अगर आती है मार्केट में तो उसके लिए मैं आपको बता भी चुका हूँ कि इसका अगर ये एक सौ सत्ताईस परसेंट ब्रेक करना शुरू कर दिया और इसके नीचे क्लोजिंग आना शुरू कर दिया तो आपका पॉसिबिलिटी बढ़ना शुरू हो जाएगी डाउन ट्रेंड के, मतलब ट्रेंड चेंज हो गया वन डिग्री और सेकंड डिग्री में प्राइस इंटर होने लगेगा, ठीक है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको निफ्टी का काउंट निफ्टी का काउंट आपको समझ में आ गया, तीनों टाइम फ्रेम पर कैलकुलेट कर दिया है, काउंट कर दिया है। आपको समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट कर बताना, मैं आपको उसको दूर कर दूंगा। आइए बैंक निफ्टी में चलते हैं। ये बैंक निफ्टी का चार्ट है और ये भी बैंक निफ्टी का चार्ट है। मैं तीनों कर देता हूँ मैं तीनों कर देता हूँ, है ना, हेलो। और ये भी आपका बैंक निफ्टी का चार्ट है। मैं बहुत स्लो स्लो बोल रहा हूँ इस बार क्योंकि आपको समझ में आए चीज़ें को चीज़ें आपको समझ में आए। डेली के टाइम फ्रेम पे देखोगे बैंक निफ्टी, तो इसमें मैंने कोई काउंट नहीं किया है, इसमें केवल रिट्रेसमेंट डाला है। और यहाँ भी, भी यहाँ पर भी वही चीज़ है। यहाँ पर प्राइस जो है चौदह परसेंट का सपोर्ट लिया है, चौदह परसेंट का सपोर्ट भी लिया है और ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट लिया है।
देख रहे हो ना, ये बहुत बढ़िया ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रखा है। खैर one two three four five complete हो चुका है, ये ध्यान रखना आप लोग, one two three four five इसका ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, लेकिन ये फोर्टीन परसेंट पर सपोर्ट ले रखा है। तो इसमें हमें क्या करना है, मैं आपको पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पर और सब पचहत्तर मिनट का टाइम फ्रेम पर इसको एक्सप्लेन करूंगा। पहले जैसे निफ्टी चल रहा है एग्जैक्टली बैंक निफ्टी वैसे ही चल रहा है, फोर्टीन परसेंट का सपोर्ट इसका भी इस पर इसने ले, ले रखा है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि इसने वन ट्वेंटी सेवन परसेंट को ब्रेक कर दिया है, वन ट्वेंटी सेवन परसेंट को ब्रेक कर दिया है। खैर ब्रेक करने का मतलब क्या हुआ कि जैसे कोई कैंडल किसी रेशियो को ब्रेक कर देता है तो उस कैंडल का लो ब्रेक होना चाहिए। तो जैसे मान लो कि इस कैंडल ने ब्रेक कर दिया वन ट्वेंटी सेवन परसेंट, तो इस कैंडल का लो कितना है four five two three eight, four five two three eight अगर इसके नीचे क्लोजिंग आ गई फोर फाइव टू थ्री eight, तो हो सकता है कि ये आपका ट्रेंड चेंज हो जाए और प्राइस जो है आपका ट्वेंटी थ्री परसेंट तक रेशियो पर आ जाएगा, जो four four five three nine का मूव बन सकता है। अगर यहीं पर प्राइस का सपोर्ट लेना शुरू कर दिया, बुलिश कैंडल पैटर्न बन गया, तो अपना ये हो सकता है कि फिर से ही आपका नया इस हाई पर प्राइस चला जाए फोर सिक्स थ्री नाइन और इसको ब्रेक करेगा तो फाइनल डेस्टिनेशन यही है। कोई चेंज नहीं किया मैंने, जो पिछला एक्सप्लेन किया था एग्जैक्टली वैसा ही रहेगा, ठीक है। तो डेली का टाइम फ्रेम पर समझिए आप। अब हम चलते हैं इसको ना सेवेंटी फाइव में टाइम फ्रेम में समझते हैं। तो सेवेंटी फाइव में टाइम फ्रेम पर एग्जैक्टली यहाँ भी वही काम हो रहा है। आप देखोगे तो बहुत बढ़िया इसने ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रखा है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले लिया, लेकिन one twenty seven percent break नहीं किया है, अब ब्रेक कर चुका है, सपोर्ट तो लिया है। तो हो सकता है अब हम बाय कब करेंगे या ट्रेड कब लेंगे, तो जब प्राइस इसके ऊपर क्लोजिंग देना शुरू करेगा वन ट्वेंटी सेवन परसेंट पर, तब हम मान के चलेंगे कि हमारा ए बी सी कंप्लीट हो गया और ट्रेंड चेंज हो गया, ठीक है। तो अगर मुझे बाय करने की सोच रहा हूँ कि बैंक निफ्टी मुझे बाय करना है, तो मैं वन ट्वेंटी सेवन परसेंट पर अगर साढ़े दस बजे तक या कोई बुलिश कैंडल पैटर्न बन जाता है इसके ऊपर, तो मैं समझा समझ जाऊंगे, हम हम लोग समझ जाएंगे कि जो ट्रेंड है वो चेंज हो गया, अब बुलिश बुल ट्रेंड में स्टार्ट हो गया। अगर नहीं ऐसा होता है तो मतलब अगर, अगर ये वन ट्वेंटी सेवन परसेंट के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है तो फिर तो रास्ते नीचे के खुलना शुरू हो जाएंगे। और नीचे रास्ते कहाँ तक खुलेंगे, पहले कहाँ खुलेगा, पहले खुलेगा आपका फोर्टी परसेंट ब्रेक होगा तो दूसरा आपका ये खुल जाएगा ट्वेंटी थ्री परसेंट खुल जाएगा, ट्वेंटी थ्री परसेंट यहाँ पर टूटेगा। अगर ट्वेंटी थ्री परसेंट टूटा यहाँ से, ये नोट कर लेना सारे लेवल्स, टूटता है तो आपका ये हंड्रेड परसेंट के रेशियो पर बैंक निफ्टी को गिरा देगा। कंक्लूजन क्या निकल रहा है, तो कंक्लूजन ये निकल रहा है कि भैया डेली के टाइम फ्रेम पर चौदह फोर्टीन परसेंट का सपोर्ट लिया है, तो मतलब यहाँ से बुलिश कैंडल पैटर्न बनता है तो रिवर्सल ले, ले लेगा। और सेवेंटी फाइव के टाइम फ्रेम पर अगर ये वन ट्वेंटी सेवन परसेंट पर अगर क्लोजिंग आना शुरू हो गया तो आप लॉन्ग लेकर और इसका स्टॉप लॉस लगा के आप बाई कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पर देखो इसको, देखो मैं जो ये व्यू दे रहा हूँ आपको, ये पढ़ने के पर्पज से दे रहा हूँ, आप इसको अपने एनालिसिस पे ही आप इसको अप्लाई करके देखना। अब यहाँ पर थोड़ा सा एक वो है, थोड़ा सा मुझे ऐसा इसमें कंफ्यूजन दिख रहा है कि देखो बैंक निफ्टी में वैसे one two three four five complete हो चुका है, मैं पहले ही बता रखा हूँ आपको। अब थोड़ा सा आपको अलर्ट भी रहना बैंक निफ्टी को लेकर। हम लॉन्ग करेंगे लेकिन अब बी के लिए बाई करेंगे। कैसे बी के लिए हम समझो, अब ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है और इस पॉइंट को सी रख रहा हूँ। सी देखो ठीक है, सी है, सी है तो कहने का मतलब यहाँ पर ये रहा, आप देखोगे तो जो सी जो बनना है इसको चाहिए फाइव मूव, और अभी तक जो मूव बना है वो वन टू थ्री फोर ही बना हुआ है। अब सेवेंटी फाइव में अब यहाँ पे देखोगे तो ये वन ट्वेंटी सेवन परसेंट है, फोर फाइव सिक्स सेवन, तो यहाँ पर भी वही है कि अगर ये हम मैं इसको अगर मैं इसको फोर रीड कर रहा हूँ, मैं अगर इसको फोर रीड कर रहा हूँ तो प्राइस इसको टच करके रिवर्स करके आए और यहाँ पर इस प्राइस को टच करे, ठीक है, और इसको टच करे तो ये पूरा ए बन गया और ये बी बन गया और ये सी बन गया, ठीक है। तो फिर क्या बन जाएगा, या तो अगेन ए बनेगा या तो अगेन डब्ल्यू बनेगा, बनेगा ना, तो आपको बाई करना है यहाँ के आसपास, ठीक है, बनता है तो। अब फिर जब आप जैसे ही बाई करोगे तो रिट्रेसमेंट चेंज कर देना, तो प्राइस फिर से आपका सिक्सटी वन परसेंट की तरफ मूव कर जाएगा। तो कंक्लूजन क्या निकल रहा है बैंक निफ्टी में, तो बैंक निफ्टी में कंक्लूजन ये निकल रहा है कि अगर प्राइस जो है हंड्रेड परसेंट को, मतलब इस वाले रेशियो को ब्रेक नहीं करता, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पर ब्रेक नहीं करता है, तो एक लो और लग सकता है, और ये लो लगेगा सी का फाइनल लो, फाइनल लो, और यहाँ पर बनेगा तो ए डब्ल्यू बनेगा, और यहाँ से प्राइस जो है रिवर्स करके अगेन सिक्सटी वन परसेंट, मतलब अगेन वो छियालीस हजार के पास पास प्राइस खड़ा कर देगा। अब ध्यान देना, इसमें भी वही रूल्स और गाइडलाइंस रहेगा। रूल्स और गाइडलाइंस ये रहेगा कि बी से सी में आप टाइम फ्रेम देखो इधर, अब इसको मैं करूंगा डिलीट, है ना, इसको मैं डिलीट कर दिया। अब यहाँ पर लगाओगे ट्रेंड लाइन, जीरो से बी के ट्रेंड लाइन अप्लाई कर दिए और कॉपी कर लो, और कॉपी करके कहाँ रख दोगे इसको, इसको लाओ यहाँ पर, ठीक है ना। अब यहाँ पर टाइम फ्रेम देखो, अब क्या करना है आप अपने चार्ट पर, ये वाला इसको बोलते हैं जीरो बी के ट्रेंड लाइन, तो ये वाला ट्रेंड लाइन अब यहाँ से यहाँ तक देखो कितने लो, कितना दिन में लो लगा है, आठ दिन। तो सेम कंडीशन यहाँ भी वही अप्लाई होगा कि अगर बैंक निफ्टी को नए हाई में जाना है, सैंतालीस के लेवल पर जाना है, तो क्या करना होगा, इसको ये वाला ट्रेंड लाइन ब्रेक करना होगा, ये वाला ट्रेंड लाइन ब्रेक करना होगा। कितने कैंडल में, फोर कैंडल्स में ओनली। तो ऐसे पॉसिबिलिटी बनती है तो ठीक है, नहीं बनती है तो भूल जाओ। हो सकता है कि आपका ए बी बने और वही आपका डब्ल्यू ए या डब्ल्यू बना और प्राइस अगेन गया और एक्स का फॉर्मेशन कराया, फिर आपका वाई, मतलब कहीं ना कहीं इससे हो, ऐसा भी हो सकता है। अगर ज्यादा टाइम ले लिया तो यही बनाएगा, डब्ल्यू बन गया और ये एक्स बनेगा, इसी ट्रेंड लाइन को टच करेगा, एक्स बनाएगा और फिर वो डाउन ट्रेंड में प्राइस को स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो देखो मैंने ये ओवरऑल एनालिसिस दिया, और ध्यान रखना कि ये एक एनालिसिस है और एक स्टडी है। आप इस सारे लेवल्स को अपने चार्ट पर अप्लाई कर लेना और अप्लाई करने के बाद उस लेवल को देखना और लाइव मार्केट में आना। मैं क्लासेस भी दूंगा, बताऊंगा भी और वहाँ आपको समझाऊंगा कि क्या करना है एग्जैक्टली, ठीक है। बाकी टेलीग्राम से जुड़े रहो और वेट करो एक खुशखबरी का, वो आपको मंडे पता चल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखना है। जय हिंद, नमस्ते।